हेलो स्टुडेंट्स मैं आकास बार्दु आज एक बार फिर से आपकी इंजिरिंग इलेक्टिकल थियोरी की क्लास में आपका स्वागत करता हूं आप आज हमारा जो टॉपिक है वो है क्लासिफिकेशन ओफ डीसी जनेटर यानि डीसी जनेटर को कितने भागों में बाटा गय है तो आज हमारा टॉपिक जो हम बताएंगे कि डीसी जनेटर को कितने भागों में बाटा गया है तो इसमें आप यह देख रहा है कि डीसी जनेटर क्लासिफिकेशन करना है डीसी जनेटर को तो डीसी जनेटर जो है कितने परकार के होते हैं तो डीसी जनेटर दो परकार के होते हैं पहला है पर्मानेंट मैगनेटिक जनरेटर तो पर्मानेंट मैगनेट जनरेटर जो होता है हमारा पर्मानेंट मैगनेट जनरेटर जिससे की नाम से आपको पता इसमें पर्मानेंट मैगनेट यूज होते हैं जो दूसरे नमबर पर Electromagnetic Generator आता है, ये देखिए, नमबर टू है, Electromagnetic Generator, तो Electromagnetic Generator जो होता है, हमारा Electromagnetic Generator, इसमें बिजली के द्वारा Magnet बनाई जाती है, और फिर एस्थाई रूप से बनती है, और फिर वो हो जाती है, इस प्रकार, तो दो प्रकार के DC Generator है, Permanent Magnetic Generator और Electromagn Magnetic Generator फिर Electromagnetic Generator को भी दो भागों में बाटा गया है पहला है Self Excited Generator और दूसरा है Separately Excited Generator तो जिसको Separately Excited किया जाता है तो वह Separately Excited Generator कहलाता है जिसको Self Excited Generator बोलते हैं जो Self से ही चालो हो जाए तो जो Self Excited Generator है वह बहुत ही important है इही का ज़्यादा एक्जाम में आता है Self-Excited Generator तो यह जो Self-Excited Generator होते हैं यह तीन प्रकार के होते हैं और यही तीन प्रकार सबसे ज़्यादा important है जनननेटर में यह जो Self-Excited Generator है यह जो तीन प्रकार का होता है यह Series Generator, Center Generator और Compound Generator तो आप देख रहे हैं इसमें Self-Excited Generator का जो दिया गया है वो Series Generator, Center Generator और Compound Generator तो यही very very most important है आपको यही ज़्यादा याद रखना है याद तो सारा ही रखना है पर यह ज़्यादा याद रखना है तो फिर यह जो Compound Generator है इसमें Long Shunt Compound और Short Shunt Compound तो इस प्रकार इसमें इस प्रकार इसमें दो चीज़े आ रही है Short Shunt Compound और Long Shunt Compound तो आप इसमें देख रहे हैं मैंने जैसे की बताया तो इस प्रकार इसमें DC Generator का जो parts है वो DC Generator का जो जो classification है वो दो भागों में था Permanent Magnetic Generator, Electromagnetic Generator फिर Electromagnetic Generator को दो भागों में बाटा Self-Excited Generator और Separately Excited Generator फिर जो Self-Excited Generator उसको तीन भागों में बाट दिया है Series Generator, Center Generator, Compound Generator और कर जो Compound Generator हमारा होता है वो Long Shunt Compound होता है और एक होता है Short Shunt Compound तो इस प्रकार ये classification हमारा DC Generator का है अगर इसमें कोई समझ में नहीं आता है कुछ बात तो आप हमसे पूछ सकते हैं इसके बाद आगेगी क्लासों में हम इसको define करेंगे अलग-अलग एक एक लेके तो उसमें जादा आपको particular one generator को समझाएंगे तो उसमें जादा समझ में आएगा अगर इसमें कुछ समझ में नहीं आया तो आप पूछ सकते हैं धन्यवाद